सोयाबीन प्लांट भाव सपोर्ट price से नीचे आ गए हैं। इससे सोयाबीन कारोबार में हड़कंप मच गया है। सोयाबीन के नए भाव चार हजार रुपये भी हो जाए तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। मंडी में किसानों ने सोयाबीन बेचना भी शुरू कर दिया है। पहली बार सोयाबीन के भाव निचले स्तर पर गए हैं। किसानों का आरोप है कि 10 साल पहले सोयाबीन के चार हजार रुपये क्विंटल दाम थे। वर्तमान में महंगाई बढ़ने के बाद भी व्यापारी उन्हीं दामों पर सोयाबीन खरीद रहे हैं, जिससे किसानों को दो सौ रुपये क्विंटल का नुकसान उठाना पड़ रहा है। फिलहाल बंदरगाहों पर सोया तेल की शार्टेज है, जो फरवरी के शुरुआती सप्ताह में दूर होने की संभावना जताई जा रही है। इसके असर से बिकवाली का दबाव बना हुआ है। इधर विदेशी बाजारों से कमजोर संकेत और घरेलू बाजार में मांग के अभाव में सोया तेल भी लगातार फिसल रहा है। घरेलू स्टॉक पर्याप्त होने और विदेशों में ऊंचे स्टॉक से सोयाबीन की मंदी को सपोर्ट मिल रहा है। देश में सोयाबीन की आवक दो लाख चालीस हजार बोरी की रही, जिसमें से मध्य प्रदेश में सोयाबीन की आवक एक लाख बोरी की दर्ज की गई है। वर्तमान में सोयाबीन मिलों में demand कम है, डीओसी की भी demand कम है, इसलिए लेवाली भी कम है। इसी कारण सोयाबीन के भाव नहीं बढ़ पा रहे हैं। दरअसल पाँच हजार से नीचे नहीं बिकेगा कि सोच ने भी हजारों बोरी का स्टॉक कारोबारियों के पास पड़ा हुआ है। साथ ही सोयाबीन की पेराई में बड़ी गिरावट दर्ज की गई। इसकी वजह वैश्विक बाजार में सोया खली की निर्यात मांग कमजोर पड़ना है। जानकारों का मानना है कि देश में खाद्य तेलों का आयात काफी बढ़ गया है। साथ ही वैश्विक बाजार में भारतीय सोया खली की मांग सुस्त पड़ गई है। इसकी वजह भारतीय सोया खली के खरीदार खासकर वियतनाम व ईरान द्वारा अर्जेंटीना, ब्राजील व अन्य देशों से खली खरीदने को तरजीह देना मान रहे हैं, क्योंकि भारतीय सोया खली उन्हें महंगी पड़ रही है। सोया खली की निर्यात मांग सुस्त पड़ने के कारण देश में सोयाबीन की पेराई में कमी आई है। Bureau report, Market Times TV.